Dosto Aaj Ki Is Video Me हम बात करेंगे यूपी free smartphone एवं टैबलेट योजना 2024-25 के बारे में। अगर दोस्तों आप लोगों ने भी UG, PG, technical diploma, medical diploma, ITI diploma, कोई सा भी डिप्लोमा 2021-22 सत्र में या फिर आप लोगों ने 22-23 सत्र में या फिर आप लोगों ने 23-24 सत्र में किया और आपके भी कॉलेज में टैबलेट का वितरण अभी तक नहीं हुआ इन सत्रों में और आप अभी तक टैबलेट लेने से रह गए हैं, तो फाइनली टैबलेट वितरण का जो न्यूज़ है वो फाइनली आज निकल के आ गया है। सो अगर आप लोग भी 21-22 सत्र के या फिर 22-23 सत्र के या फिर 23-24 सत्र के छूटे हुए स्टूडेंट हैं और आपको अभी तक ना तो टैबलेट मिला है ना आपको स्मार्टफोन मिला है, तो फाइनली यहाँ पर 5 डिस्ट्रिक्ट में free smartphone एवं टैबलेट वितरण स्टार्ट कर दिए हैं। आज की इस video में आपको बताने वाले हैं कि कौन-कौन से डिस्ट्रिक्टों में free smartphone एवं टैबलेट का वितरण स्टार्ट हुआ है और आपके कॉलेज में कब स्टार्ट होने वाला है, इसके बारे में इस video में कंप्लीट इंफॉर्मेशन लेकर आए हैं। सो अगर आप लोग भी ये video को कंप्लीटली देख लेंगे, पूरी उम्मीद है कि आप लोग भी free smartphone एवं टैबलेट योजना के बारे में संपूर्ण जानकारी प्राप्त कर पाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं यूपी free smartphone एवं टैबलेट योजना के बारे में। जैसा कि आप लोगों को मैं बता दूं कि जो free smartphone एवं टैबलेट योजना का जो वितरण है वो 2021 से स्टार्ट हुआ था, लेकिन 2021 में 99% कॉलेजों में free smartphone एवं टैबलेट वितरण किया गया जो स्टूडेंट फाइनल ईयर के छात्र या फिर छात्रा थे। लेकिन उसके बाद जब 2022 आया उसमें दोस्तों यहाँ पर काफ़ी स्टूडेंट को ना तो फ़ोन मिला है और ना ही अभी तक उन्हें टैबलेट मिला है। तो सत्र 2022-23 का जो भी लास्ट ईयर के स्टूडेंट थे उन स्टूडेंट को अभी तक ना तो टैबलेट मिला है और उनमें से कुछ स्टूडेंट को यहाँ पर फ़ोन भी नहीं मिला है। इसके बाद 23-24 में जो सत्र हैं उसमें भी काफ़ी स्टूडेंट जो भी फाइनल ईयर में आ गए थे उन्हें भी यहाँ पर टैबलेट वितरण नहीं हुआ, लेकिन स्मार्टफोन कुछ कॉलेजों में वितरण हो चुका है। तो फाइनली अब यहाँ पर टैबलेट वितरण का जो लिस्ट है उसे जारी कर दी है। सबसे पहले यहाँ पर 5 डिस्ट्रिक्टों को जारी किया है कि free smartphone एवं टैबलेट वितरण का। तो जैसा कि पहले तो पहले नंबर पे जो हमारा डिस्ट्रिक्ट है वो यहाँ पर बरेली है। बरेली में आप लोगों को बता दें कॉलेज है गवर्नमेंट आईटीआई सीबीगंज कॉलेज, आप लोगों ने हो सकता सुना हो। और इसमें टैबलेट वितरण का जो लिस्ट है वो जारी कर दी है और जल्द ही इस कॉलेज में वितरण होने की संभावना लगाई जा रही है। इसके अलावा और भी कई कॉलेजों में टैबलेट और स्मार्टफोन की जो लिस्ट है वो यहाँ पर जारी हो चुकी हैं और जल्दी आप आपके जो कॉलेज में है वो वितरण स्टार्ट होने की संभावना है।
आप लोग अपने कॉलेज से कांटेक्ट करके ज़रूर रखें। इसके अलावा अगर आप लोग माऊ डिस्ट्रिक्ट से हैं तो माऊ डिस्ट्रिक्ट में भी एक दो कॉलेजों में स्टार्ट हो गए हैं स्मार्टफोन और टैबलेट वितरण। आप लोगों को बता दें कि अगर आपके भी एरिया में जब भी कॉलेज में फ्री स्मार्टफोन एवं टैबलेट का जो वितरण है वो होगा तो आपको अपने कॉलेज से सूचना मिल जाएगी। हो सकता है आपके कॉलेज वाले आपसे कॉल करके भी बात कर सकें, हो सकता है आपके पास खुद उनका नोटिफिकेशन आ जाए, हो सकता है आपके एरिया के जो भी कॉलेज वाले हैं वो आपके न्यूज़पेपर में भी कटिंग डाल दें कि इस तारीख को टैबलेट एवं स्मार्टफोन का वितरण होने जा रहा है, कृपया आप लोग आके अपना प्राप्त टैबलेट कर लें। इसके लिए आपके पास केवल डॉक्यूमेंट में आपको फीस की रिसिप्ट ले जानी पड़ेगी, आधार कार्ड ले जाना पड़ेगा और आप लोग चाहें तो यूनिफॉर्म में भी जा सकते हैं। इन तीन चीज़ों का ध्यान रखना है। बाकी आपके कॉलेज में कब वितरण हो रहा है आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। बाकी अभी का यही है अपडेट, बाकी आगे कोई अपडेट आएगी आपको चैनल के माध्यम से सूचना दे देंगे। इस video को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर रखें। बाकी मिलते हैं एक नई video में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।